जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नई वीडियो में। दोस्तों, दिल्ली पुलिस में एस आई और सी ए पी एफ के अंदर एस आई की वैकेंसीज आने वाली हैं। तो बहुत सारे ऐसे सैनिक हैं जो रिटायरमेंट के बाद पसंद करते हैं पुलिस के जॉब को, और पुलिस के अंदर भी अगर सब इंस्पेक्टर का जॉब हो तो वो काफ़ी रेस्पेक्टेड जॉब है और दूसरा उसकी सैलरी भी काफ़ी अच्छी है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो सब इंस्पेक्टर का जॉब निकल रहा है दिल्ली पुलिस और सी ए पी एफ के अंदर, तो इसकी क्या क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्या रिक्वायरमेंट है और कौन कौन लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, और इसके सभी एस्पेक्ट्स को हम इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएं ताकि सारी लेटेस्ट जानकारी आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं पे लेवल की। तो ये जो एस आई का जॉब है पे लेवल सिक्स में आता है, चाहे वो दिल्ली पुलिस का हो चाहे वो सी ए पी एफ का हो, और इसकी जो सैलरी है वो पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ है। दोस्तों, इसके बाद बात करें रिजर्वेशन की, तो एक्स सर्विसमैन के लिए टेन परसेंट का इसमें रिजर्वेशन है। टेन परसेंट के अंदर भी वो सारे एक्स सर्विसमैन जो भी अप्लाई करते हैं उनमें से पचास परसेंट रिजर्व कोटा रहता है उन एक्स सर्विसमैन का जिन्होंने की सर्विस की है स्पेशल फोर्सेस के अंदर या एन एस जी के अंदर, या जिनका क्यू आई ग्रेडिंग है यानी क्वालिफाइड इंस्ट्रक्टर का ग्रेडिंग है कमांडो के अंदर, या फिर NAVY या AIR FORCE के वो लोग जिन्होंने स्पेशलाइज्ड कमांडो टाइप यूनिट्स में काम किया है। तो टोटल जितनी वैकेंसी होंगी उनमें से पचास परसेंट वैकेंसी कमांडो टाइप जो लोग हैं उनके लिए रिजर्व रहेंगी। जैसे कि पचास परसेंट वैकेंसी जो कमांडोज के लिए हैं, तो इतने अगर कमांडो नहीं आ पाते हैं तो फिर उस टाइम के ऊपर जो नॉर्मल एक्स सर्विसमैन है उनको ये वैकेंसीज दी जाएंगी। लेकिन जो लोग स्पेशल फोर्सेज में हैं उनके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है और डेफिनेटली उनका जो सिलेक्शन है काफ़ी ईजी हो जाता है इसमें। उसके बाद बात करें एज रिलैक्सेशन की, तो नॉर्मल जो कैंडिडेट है उनके लिए जो एज है वो बीस से पच्चीस साल है, और एक्स सर्विसमैन के लिए वही जो सभी जॉब्स के अंदर होता है, टोटल जो आपकी मिलिट्री सर्विस है उसको माइनस करना है, प्लस तीन साल को और माइनस करना है। यानी कि आज के टाइम आपकी जो एज है उसमें से आपको अपनी जो सर्विस सेना में जो आपने की है उसको माइनस करना है, प्लस आपको तीन साल और माइनस करना है, और फिर आपको देखना है कि आप ये बीस से पच्चीस वाली कैटेगरी में आते हैं या नहीं आते हैं। जो लोग भी इसमें आते हैं वो सभी इसमें एलिजिबल हैं। दोस्तों, जो लोग सर्विस कर रहे हैं और अभी सेना में हैं और जो इस जॉब को प्राप्त करना चाहते हैं, तो उनका जो रिटायरमेंट है या रिलीज डेट है वो अगले साल यानी कि दो हज़ार चौबीस में जुलाई या अगस्त से पहले होनी चाहिए। दोस्तों, अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने के कारण एग्जैक्ट डेट बता पाना मुश्किल है, लेकिन ये श्योर है कि अगर आप जुलाई से पहले पहले अगर रिटायर हो रहे हैं अगले साल जुलाई से, तो आप डेफिनेटली इस पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं, आपको भी एक्स सर्विसमैन कोटा मिलेगा। दोस्तों, बात करें क्वालिफिकेशन की, तो जो लोग भी ग्रेजुएट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, और जो लोग ग्रेजुएट नहीं हैं और जिनके पास ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट है पंद्रह साल की नौकरी करने के बाद जो मिलता है सेना से, तो वो सभी भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन वो इसमें ग्रुप सी की पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे, जो भी ग्रुप बी की पोस्ट हैं उनमें वो अप्लाई इसमें नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, जो दिल्ली पुलिस के लिए एक और रिक्वायरमेंट है कि आपके पास लाइट मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए।
जिसके अंदर आपको मोटरसाइकिल और कार दोनों चलाना आना चाहिए। ड्राइविंग लाइसेंस है ये आपको at the time of documentation आपको देना पड़ेगा, तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अदरवाइज अगर आपके पास नहीं है तो बाकी के जितने पोस्ट हैं उनमें आप अप्लाई कर सकते हैं। फीस की बात कर लेते हैं तो बाकी कैटेगरी के लिए फीस है, लेकिन एक्स सर्विसमैन और कुछ एक कैटेगरी को इसमें एग्जेम्प्ट है, तो आप इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई कर सकते हैं। देख लेते हैं दोस्तों स्कीम ऑफ एग्जाम। तो इसमें पहले आपका पेपर वन होगा, उसके बाद आपका पी एस टी यानी physical standard test, physical endurance test होगा, उसके बाद आपका पेपर टू होगा, फिर आपका मेडिकल होगा, और आप इनमें अगर ठीक प्रकार से क्वालिफाई करते हैं तो आपका ज्वाइनिंग हो जाएगी, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं पेपर वन की। तो पेपर वन के अंदर चार जो पार्ट्स होंगे, जिसमें पहला part general intelligence and reasoning का होगा, दूसरा part general knowledge and general awareness, तीसरा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी मैथ्स, और चौथा इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन। दोस्तों इसमें इंग्लिश को छोड़कर बाकी के जितने भी ये तीन पार्ट हैं ये आप हिंदी में भी अटेम्प्ट कर सकते हो। इन सभी के पचास पचास क्वेश्चंस होंगे जो कि पचास पचास मार्क्स के होंगे और आपको इसके लिए टोटल टाइम मिलेगा दो घंटे का। दोस्तों ये सभी जो इसमें क्वेश्चंस आएंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे, आपको चार या पांच ऑप्शंस दिए जाएंगे जिनमें से आपको एक टिक करना होगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी पॉइंट टू फाइव मार्क्स की, यानी कि अगर आप चार क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका एक नंबर कट जाएगा। दोस्तों इसका नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, जैसे कि आजकल सभी जो एग्जाम चल रहे हैं उनका नॉर्मलाइजेशन किया जाता है एज पर शिफ्ट। और इसके बाद आपका होगा पेपर टू। पेपर टू के अंदर आपका इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन होगा। इसमें भी आपको पेन और पेपर से कुछ राइट नहीं करना है, सभी जो आपके जो क्वेश्चंस होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे, इसका भी नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा और इसमें भी जो नेगेटिव मार्किंग है पॉइंट टू फाइव मार्क्स की है। इसमें टोटल दो सौ क्वेश्चंस होंगे जो कि दो सौ मार्क्स के होंगे और इसके लिए आपको टाइम मिलेगा दो घंटे का। जिन लोगों के पास एन सी सी के सर्टिफिकेट्स हैं उनको इसमें अलग से वेटेज दिया जाएगा और उनको पेपर वन और पेपर टू के अंदर जो भी नॉर्मलाइजेशन करने के बाद जितने भी मार्क्स आते हैं उसके बाद ये मार्क्स उसमें ऐड किए जाएंगे। अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो दस मार्क्स ऐड किए जाएंगे, एन सी सी का बी सर्टिफिकेट है तो छः मार्क्स ऐड किए जाएंगे और ए सर्टिफिकेट है तो चार मार्क्स ऐड किए जाएंगे। दोस्तों बात करें पी ई टी की, फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट, जिसमें कि रेस वगैरह होती है, लेकिन एक्स सर्विसमैन के लिए एलिजिबल नहीं है तो हमको इसको देखने की आवश्यकता नहीं है। इसमें काफ़ी चीज़ें होती हैं जैसे कि सौ मीटर की रेस है, उसके बाद जंप है, हाई जंप है, शॉर्ट पुट है, तो वो सब एक्स सर्विसमैन को नहीं करना, लेकिन उनको जो फिजिकल जो स्टैंडर्ड है, जो उनकी नापतोल है, वो करवाने के लिए उनको जाना पड़ेगा। दोस्तों अभी बात कर लेते हैं प्रेफरेंस की। तो आपको एग्जाम का जो फॉर्म अब जब आप फिलअप करेंगे तब आपको प्रेफरेंस देना पड़ेगा कि आप कौन से डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं। जैसे कि इसमें आप देख रहे हैं कि दिल्ली पुलिस एस आई के लिए ये जो आपका प्रेफरेंस है उसका कोड ए होगा, S I in B S F के लिए बी होगा, S I in C I S F के लिए सी होगा, S I in C R P F के लिए डी होगा, S I in I T B P के लिए ई होगा और S I in S S B के लिए एफ होगा। तो जब आप एग्जाम का फॉर्म भरेंगे जब आपको ये चीज़ें भरनी पड़ेंगी।
दोस्तों मिनिमम मार्क्स की बात कर लेते हैं, तो जो भी आप एग्जाम देंगे उसमें एक्स सर्विसमैन की अगर बात करें तो उसको जो मिनिमम मार्क्स यानी कि बीस प्रतिशत मार्क्स तो लाने ही होंगे, तभी उसको जो नेक्स्ट स्टेज है उसके लिए कंसिडर किया जाएगा। दोस्तों इसके जो फॉर्म है वो बीस जुलाई दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो रहे हैं और जब इसका डिटेल नोटिफिकेशन आएगा तो एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें कि आपको कैसे फॉर्म फिलअप करना है, कैसे इसकी तैयारी करनी है, कौन कौन सी बुक्स आप परचेज कर सकते हो और किस प्रकार से इस वैकेंसी के अंदर सिलेक्शन ले सकते हो, उन सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।